हरे क्रिश्ण तो भी रीसेंट ये भी एक मूवी रिलीज हुई वॉलीवूड में जिसके अंदर विलन बोलता है अरे मैं अगर किसी का कतल कर दूंगा भला क्या जाएगा गीता के अंदर लिखा है हम शरीर नहीं हम तो आत्मा है मैं तो सिर्फ आत्मा को शरीर से अलग कर रह है फिर थोड़ा वाले की थोड़ा संसली खेश बनाया जा सके फोड़ा साईको दिखाया जा सके अलग की इस तरह की intention रहती है इस तरह की strategy रहती है जब जब shootings होती है लेकिन इस तरह की publicity चाहे positive हो चाहे negative हो लेकिन publicity तो publicity है जैसे देवानन जी ने एक movie बनाई थी हरे कृष्णा हरे राम और उसमें एक गाना भी था दम मारो दम मिट जाए गम बोलो सुबह शाम हरे कृष्णा हरे राम तो उसवक्त कुछ लोग को होता है इसी ब्रहनती हो की शाएद हरे कृष्णा हरे राम वैरे चिर्लम लेते हैं brown sugar लेते हैं अपो संदोर किसी प्रकार का नशान नहीं करते है चाए coffee भी नीं पीते लेकिन हाँ उस द podéis को ऐसी गलत सहम्हीं होसता हुई हो लेकिन एक बात है हरे क्रिष्ण हरे नाम घर घर तक पहुंच गया क्यों? क्योंकि पडिसिटी चाहे पोजिटिव हो या नेगेटिव हो पडिसिटी तो पडिसिटी ही होती है देखिए हत्यारा चाहे भगोदीता पड़े या ना पड़े उसको जो हत्या करने हो करेगा क्योंकि वो तमोगुन के अंदर है वो विक्तितामसिक है लेकिन हाँ अपने बुरे खितियों को मैं जस्टिफाइ कर सकता हूँ भगोदीता का श्लोक ले करke या फिर कुरान का श्लोक ले करके कहे करके जिहाद करनी चाहिए वास्ता में असली मतलब होता है अपने अंदर की बुराईयों से लड़ना ना कि भार मासूम लोगों को मानना उसी प्रकार से कोई भगवदीता का भी मिस्यूस कर सकता है ये कहे करके कि भगवदीता के अंदर लिखा है कि ये शरीर है शरीर नहीं है अम तो आत्मा है और हत्यारा जो है शर्व आत्मा को शरीर से अलग कर रहा है तो killing can be justified in that way पर अचुरी भगवदीता killing को justify नहीं करती ये तो ये विक्ति है जो कि अपनी killing को court कर रहा है यहां से वहां से authorize करने के लिए और कुछ नहीं भगवदीता हिंसा के लिए कहती है लेकिन किस प्रकार की हिंसा हमारे अंदर हिंसा हमारे अंदर जो काम है क्रोध है लोब है इर्शा है द्वेश है अहंकार है इन सबसे लढ़ना चाहिए वास्ता में और इसी लिए भगवदीता हमको शिक्षा देती है हिंसा की लेकिन बहार नहीं हमारे अंदर आमने कहां वह सुनी होगी the more we sweat for peace the less we bleed in war यानि कि जितना ज्यादा हम शांती के लिए पसीना भाएंगे उतना ज्यादा युद्ध कम होंगे हमारा खून कम भाएगा लेकिन हम ऐसा क्या करें जिससे की पसीना भहे शांती के लिए लेकिन क्या करना चाहिए ऐसा जिससे शांती बनी रहे यह कला हमको सिखाती है अवा की बात करते हैं जैसे कि भगुदीता का चैप्टर 10 वर्स नमबर 4 दसवय ध्याय का चौथा श्लोक वो बता रहा है कि किस प्रकार से में अहिंसा, सम्ता, तुष्टी, अहिंसा होनी चाहिए सम्हाने जीवात्नों के प्रती, सम्ता यानि सम्भाव होना चाहिए, तुष्टी, यानि कि साटिस्फैक्शन होनी चाहिए, उसी प्रकार से भगुदीता के चैप्टर नमबर 13 वर्स नमबर 8 के अंदर भी आ रहा है, किस प्रकार से वहाँ पर मेंशन आता है कि लेकिन हमारे अंदर जो बुराईया है, उनके प्रती हमें शांती नहीं रखनी है, उसे लड़ना है, और ऐसे कई सारे एंजएमपल्स हैं, जहाँ पर किसी विक्ती ने भगुदीता पड़ी और वो सीरर किलर था, एक क्रिमिनल था लेकिन आज वो एक अच्छा भक्त बन गया क्यों? क्यों क्यों उसने भगवत गीता का पालन किया जैसे कि क्रिस मैथ्यू नाम के एक विक्ती थे जो कि पहले जेल में थे और वहाँ पर हमारा इसकॉन प्रिजन मिनिस्ट्री की तरफ से प्रोग्राम हुआ करता था और भग जाते थे और गीता सिखाया करते थे जेल की कैदियों को और उन जेल की कैदियों में से एक था क्रिस मैथ्यू और एक क्रिस मैथ्यू नाम का विक्ती जब इसने भगवत इता पड़ी इसको जाना समझा, अपनी कैद पूरी करके जब भार गया तो यह भक्त बना और इसने बाद में जाके दीक्षा ली और एक क्रिस मैथ्यू बाद ने बन गया चंदरशेखर दास, यानि कि भवाश्री क्रिशन का दास और यही Chris Matthew अब जेल जाते हैं जेल में जाकर के कैदियों से मिलते हैं उनको भगवतीता सिखाते हैं क्यों? क्योंकि जिस तरह से इनका जीवन मदला है उस प्रकार से बाक्यों का जीवन भी बदल सके इसलिए Chris Matthew ने जो की चंदरशी का दास बन गए हैं दिक्षा ले चुके हैं प्रमाने गुरू से इसकौन के अंदर आज बजाकर के प्रिजन में कैदियों की सेवा करते हैं उनको इस दिविस संदेश देते हैं भगवतीता का इसे प्रकार से एक सीरिल किलर था जो की भागा हुआ था उसकी फिछे स्कॉट्लेंड याड पड़ी हुई थी और वो भागते भागते आकर कि इस कौन टेंपल में आ गया उसने ऐसी हमारा हमारी तना सर्म उडालिया उसने तिलक लगा लिया धोती कुर्ता पहन लिया और छुप करके हमारी बीच में रहने लगा ताकि पुलिस उसको ना पकड़ सके लेकिन हुआ क्या जब यहाँ वो भक्ती का पालन करने लगा और साधी भगवतीता के संदेश को फॉलो करने लगा उसका हरदेश शुद्ध हुआ और उसने 5-6 साल के बाद अपने गुरुदेव के पास वो गया उसने बोला गुरुदेव मैं एक सीरल किलर था पहले मैं हत्या क्या करता था लोगों का पैसा लेकर के लेकिन आप यहाँ भक्ती का पालन करना हूँ गीता की शिशा का पालन करना हूँ तो आज एक गिल्ट आता है मेरे को कि मैं कितना गिनोना था, कितना बुरा था मैं, मुझे क्या करना चाहिए तो उस वक्त उनके गुरुदेव ने कहा कि आपको जाकर कि पुलिस को अपने आपको सरेंडर कर देना चाहिए, कि मैं वही पापी हूँ, जो कि भागा हुआ है अब मुझे नहीं पकड़ पाई थे 5 साल पहले, और अब 5 साल बीच चुके हैं, हाला कि मैं इसकॉन में हूँ लेकिन आपको जो सजा देनी हों, जो भी ट्रायल्स करने हो मेरा अगेंस, प्लीज गो हैट तो ये जब गए तो पुलिस इनको लेकरे गई और फिर पुलिस में सब्मेट करने के बाद फिर ये कोट केस चला इनकी उपर तो कोट में जज ने इनसे पूछा, कि आप, आपकी दिन चरिया पिछले 5 साल में क्या रही है तो इसने बताया है, मैं सुबह उड़ता हूँ, चार बजे, नात दोता हूँ, मंगल आरती करता हूँ, भवान के सुबह दर्शन करता हूँ, दो घंटे भवान के नाम कर जब करता हूँ, जब भकलो प्रसाद पा लेते हैं, तो बरतन साफ करता हूँ, सलकों पे जाता लेकिन फिर भी भगवदीता बाढ़ता हूँ, ये सब काम करता हूँ, तो जजज ने कहा कि अच्छा तुने पांस साल ये सब कुछ किया है क्या, फिर तो तुमें ना तुमने अपनी सजा भगवत लिया, तो इसलिए तुमको सजा क्या वश्यक्ता नहीं है, तुम जाके हर करें कि और हिंसा करें, ये स नहीं है, याँसा नहीं है, क्योंकि अगर इक श्लोक पड़ेगा, तो हुआ कि आप बाके के श्लोक भी पड़ेगा जिसमें की भक्ति की बात होई है, एस्पेशली जो किंग वर्स है, जो सबसे सर्वश्रेष्ट वर्स है, भगवदीता का वो ह है सरव धर्मान परितज्य मामे कम शराम रजा अहम तो हम सरव पापे भ्यो मुक्षिश्यामी माशचा एक लौती मेरे शरण में आ जाओं मैं तुम्हें तुम्हारे सारे पापों से मुक्ष कर दूँगा डरो मत और यह भवान श्रे और इस प्रवतियां भी यह विक्ति के अंदर वो वास्ते में ठीक हो जाएंगे तो इस मिकार से भग और इता कि प्लीटःता की शिक्षा को अपने अंदर लेकर आये और कहएं अधे ना जो हम हिंसा outside. Thank you very much for watching. Hare Krishna!